Hello everyone, welcome to my channel. जैसे कि आप जानते हैं, हम डेली लेकर आते हैं एक नई डिफरेंट बहुत ही easy to make and yummy in taste recipe. तो आज फिर से हम लेकर हाजिर हैं एक बड़े ही डिलीशियस और राजस्थान, यूपी, बिहार और बहुत सारे प्रदेशों की फेमस चूरमा। पंजाब में इसको चूरी भी कहा जाता है। चूरमा शब्द का जिक्र सबसे पहले इब्न बतूता की बुक, जो एक ट्रैवलर था, उसकी बुक में सुनने के लिए मिला था, जिसको बाटी के साथ सर्व किया जाता था। ये राजस्थान की एक फेमस मिठाई है। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाने की तैयारी। हमने लेना है एक बड़ा सा बोल। इसके अंदर हम डालेंगे 500 ग्राम आटा, जो रेगुलर आटा गेहूं का हम यूज़ करते हैं। इसके बाद में हमें लेना है आटे की हाफ क्वांटिटी में बेसन। इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के बराबर सोल्ट। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं। अगर मीठी रेसिपी में थोड़ा सा सोल्ट ऐड कर देते हैं तो उससे मन उबता नहीं है और खाने में भी टेस्ट अच्छा आता है। इसको हम अच्छे से करेंगे मिक्स, ताकि बेसन, आटा और सोल्ट अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें हम यूज़ करेंगे मोइन। हमने लिया है एक कप घी। इसके अंदर हम घी यूज़ करेंगे। अगर आप यहाँ पर घी नहीं यूज़ करना चाहते तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जिसको वनस्पति तेल कहा जाता है। लेकिन घी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये घी में ही चूरमा बनाकर खाया जाता है। अब हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और तब तक इसे मिक्स करते रहना है जब तक ये ब्रेड के क्रम्स के जैसा बिल्कुल महीन महीन नहीं हो जाता है। दो से तीन मिनट आसानी से इसको मिक्स करने में लग जाएंगे। बहुत अच्छे से हमें इसको मिक्स कर देना है, कोई भी लम्स इसमें ना रहे। जितना प्रॉपरली हम इसको मिक्स करेंगे उतना ही टेस्टी हमारा चूरमा बनकर तैयार होगा। सभी स्टेप्स को आप आराम से देखिए और इसी तरह से फॉलो करेंगे तो बहुत ही टेस्टी एकदम से राजस्थानी चूरमा वाला टेस्ट इसमें आने वाला है। अब हम लेंगे पानी, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको हम मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से बहुत सारा पानी एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसका एक डो बनाकर तैयार करेंगे। डो हमें बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं बनाना है। जैसे आटे की हम रोटी बनाते हैं, बस उससे थोड़ा सा टाइट आटा हमें बनाकर तैयार कर लेना है। इस आटे में हाफ क्वांटिटी में हमने ऐड किया है बेसन, तो ये रखने के बाद भी थोड़ा टाइट हो जाएगा। अब हम इस पे लगाएंगे एक चम्मच के बराबर घी और इसको अच्छे से मैश करने के बाद रख देंगे 15 से 20 मिनट अच्छे से सेट होने के लिए। इस चूरमे को अगर आप ट्रैवल पर जा सकते हैं तो तीन से चार दिन आराम से स्टोर करके खा सकते हैं। अब जो आटा हमारा बनाकर तैयार किया हुआ था वो बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। ये देखिए, हमने एक लेनी है लोई और इस तरह से इसका एक पेड़ा बना लेना है। इसी तरह से हमने थोड़ा-थोड़ा आटा लेना है और इस तरह से हथेलियों के बीच रखते हुए इस तरह से ये एक ये पेड़ा बना लेना है। जैसे हम कचौड़ी बनाते हैं ना, भरवा कचौड़ी, बस इतनी ही बड़ी हमें इसको भी बना लेना है। 10 से 12 पीस हमें इस तरह से बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए, अब इसके बाद में हमें लेनी है एक कढ़ाई, गहरी तली वाली कढ़ाई हम लेंगे। इसके बाद में उसमें हम डालेंगे घी। जैसे ही घी होने लगेगा हल्का गरम तो हम इसमें एक छोटी सी आटे की लोई डालकर देखते हैं कि घी का टेम्परेचर परफेक्ट है या फिर नहीं। आप देख सकते हैं ये घी हल्का गर्म हो चुका है। हमें इतना ही इनको फ्राई करने के लिए चाहिए। अब जो हमने ये लोइयाँ बनाकर तैयार की हैं, इनको हम एक एक करके घी में डालते जाएंगे। मैं एक बार में आठ से दस लोइयाँ इसमें फ्राई करने के लिए डाल रही हूँ। आप अपनी कढ़ाई के साइज़ के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, सारी लोइयों को हमने एक एक करके घी में कर देना है ट्रांसफ़र। इसके बाद में हमें गैस के फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए तब तक इनको फ्राई करना है जब तक ये लाइट गोल्डन नहीं हो जाती हैं। जैसे ही ये लाइट गोल्डन हो जाएंगी तो हमें एक स्पून की हेल्प से इनको पलट देना है ताकि ये ऊपर से भी अच्छे से सिक जाएं। दोनों तरफ से हमें इनको कर लेना है गोल्डन। लो फ्लेम पर जब हम इनको काफ़ी देर तक पकाते हैं तो ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाता है। अगर गैस का फ्लेम हाई होगा तो ये बाहर से तो बहुत जल्दी से गोल्डन हो जाएंगी, लेकिन जैसे ही हम इनको तोड़ेंगे तो इनके अंदर से कच्चा आटा निकलेगा। इसीलिए हमने गैस के फ्लेम को सिम पर रखते हुए इनको कर लिया है अच्छे से गोल्डन। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट गोल्डन कलर के ये हो चुके हैं। बस अब हम इनको इस तरह से निकाल लेते हैं। ये देखिए, अब जो बाकी की लोई बनाकर हमने तैयार की हैं उनको भी बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे जैसे हमने पहले लोई को फ्राई किया था। एक बार में उतने ही लोई डालें जितने अच्छे से घी में आ जाएं। ये देखिए, आठ से दस लोई हम इसमें डाल चुके हैं और इनको भी हम कर लेंगे गोल्डन। जैसे ही ये एक तरफ से हल्की पक जाएंगी तभी हम इनको स्पून की हेल्प से पलट पलट कर दूसरी तरफ से भी अच्छी खासी गोल्डन कर लेंगे। ये चूरमा जितना खाने में टेस्टी होता है और उतना ही कैलोरी वाला भी होता है, हाई एनर्जी वाला होता है।
इसको जो हाइट बढ़ने वाले बच्चे हैं, जिनकी अभी हाइट बढ़ रही है, उनको खिला सकते हैं। जो प्रेग्नेंट औरतें हैं वो भी इसको खा सकती हैं और जो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं वो भी इसको खा सकते हैं। ये देखिए, इस तरह की ये लोई अच्छे से गोल्डन हो चुकी हैं। छोटी छोटी पूरियों के जैसी ये हमने इस आटे को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अंदर से तोड़ के दिखाते हैं, ये अंदर तक बहुत ही अच्छे से पक चुकी है, आप देख सकते हैं। इसके बाद में आप जितने भी ये लोई हैं, जब ये ठंडी हो जाएंगी तो हम इनको इस तरह से तोड़ लेंगे। ये देखिए, प्रॉपर जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएंगी तभी इनको अंदर से तोड़ना है। कई बार ये बाहर से ठंडी होती हैं और अंदर से गर्म निकलने लगती हैं। बस इसी तरह से हमने इनको तोड़ तोड़ कर एक तरह से चूरा कर लेना है। आप देख सकते हैं सभी पूरियों को हमने इस तरह से तोड़ लिया है और ये इस तरह से आपके सामने चूरा हो चुका है। इसके बाद हमें लेना है एक मिक्सर जार। इसके अंदर हम थोड़ा-थोड़ा करके इसको अच्छे से कर लेंगे ग्राइंड। जैसे ब्रेड का क्रम्प होता है इतना बारीक हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। ये देखिए, दो से तीन ही राउंड में अच्छे से ये चूरमा बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं, बिल्कुल लग रहा है ना जैसा ब्रेड का क्रम्प होता है, बिल्कुल परफेक्ट, बहुत ही बारीक ये एकदम से ग्राइंड हो चुका है। ये देखिए, एकदम से परफेक्ट तरीके से ग्राइंड हो गया है। अब इसके बाद में जो बाकी पूरियाँ थी उनको भी हमने बिल्कुल इसी तरह से ग्राइंड कर लेना है और सबका एक ब्रेड क्रम्ब के जैसा चूरा बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए, अब इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे तीन कप के बराबर बूरा, या फिर आप जो मोटे वाला आता है बूरा के जैसा होता है वो भी इसमें डाल सकते हैं, या फिर आप पाउडर बना सकते हैं जो आपके घर पे चीनी होती है उसको भी पीसने के बाद में। तीन कप यानी कि साढ़े सात सौ ग्राम बूरा इसमें जा चुकी है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसको बढ़ा भी सकते हैं, मीठा कम पसंद है तो आप इसकी क्वांटिटी को घटा भी सकते हैं। अब हम अच्छे से कर लेंगे इसको मिक्स, ताकि अगर कोई गुठली है तो वो अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, इस तरह से हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद में अब हम लेंगे मावा या खोया, जिसको हमने ग्रेट कर लिया है काफ़ी अच्छे से। ये हम ले रहे हैं 500 ग्राम मावा। इस पूरी रेसिपी को बनाने के लिए हमने साढ़े सात सौ ग्राम आटा, ढाई सौ ग्राम बेसन और 500 ग्राम मावा और साढ़े सात सौ ग्राम बूरा का यूज़ किया है। अब जैसे ही मावा इसके अंदर जाएगा तो हम इसको बहुत अच्छे से करेंगे मिक्स। दो से तीन मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें डाल लेते हैं आधा कप के बराबर घी, क्योंकि अभी ये अच्छे से लड्डू बनाने के लायक तैयार नहीं हुआ है तो अभी हम इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और इनका हम लड्डू बना पाएँ। अगर आप इनको लड्डू बनाकर नहीं खाना चाहते तो इसी तरह से चूरमा आप किसी भी बर्तन में भरकर रख दीजिए और जब भी आपका मन हो दूध के साथ या फिर जैसे भी आपका खाने का मन हो इसको खाकर एंजॉय कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। मैंने कुछ काजू को बारीक बारीक दरदरा पीस लिया है और इसमें डाल दिया है। इसके बाद में हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी किशमिश। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जो भी आप इसमें डालना चाहते हैं। अब इसको हम करेंगे अच्छे से मिक्स। ये देखिए, दो से तीन मिनट बहुत ही अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब हम इसका एक लड्डू बनाकर देखेंगे। अगर बन जाता है तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपका लड्डू इस टाइम पर नहीं बनता है तो इसमें आपको थोड़ा सा घी और ऐड करना पड़ेगा। ये देखिए, एकदम से प्रॉपर लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। अभी आपको दिखाते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये लड्डू बन चुका है। बिल्कुल इसी तरह से हमें इस चूरमे के सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेने हैं। आप चाहें तो मीडियम साइज़ के छोटे-छोटे लड्डू बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो चूरमे के बड़े-बड़े लड्डू भी बनाकर रख सकते हैं। इसको आप आठ से दस दिन आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। अगर आप लड्डू नहीं बनाना चाहते तो आप चाशनी बनाकर इसकी बर्फ़ी भी जमा सकते हैं। ये दोनों ही तरीके से बहुत ही टेस्टी लगता है। ये राजस्थान का चूरमा हमने बनाया है कुछ यूपी वाले स्टाइल में, तो ये आपको बहुत ही पसंद आना चाहिए। राजस्थान में ये सभी पूजाओं में, त्योहार पे और ख़ासकर शादियों में भी बनाया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप नई नई वीडियोस देखकर एंजॉय कर सकें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.